शैजाद पुनावला और शैजाद मुझे पता है आपने बड़ी राहत की सांस लियोगी नीचे ब्रेकिंग न्यूस भी चल रही थी अब देखे ये बड़ी confusion भरी यात्रा है पूरे देश में राहुल गांदी घूम के आये 24 दिसंबर को Christmas Eve के दिन पर उन्होंने कहा था कि अठाइसो किलोमेटर चल कर आया नफरत कहीं नहीं दिखी कुटा बिल्ली सुवर घदे सब साथ में चल रहे हैं ये उन्होंने कहा था वक्तव्य था उनका परन्तु यहां पर उनके जो तधाकति जो साथी जुड रहे हैं उनके साथ इस यात्रा में वो कह रहे है कि नफरत में तूट रहा है भारत और वो कहरें नफरत तो ही नहीं कहीं पर देखें मैं तो इसको इस प्रकार से समप करता हूं कि वोट बैंक की है मजबूरी इसलिए हुसन अफरोजी पूरी पर रखेंगे दूरी-दूरी मतलब जाना नहीं है पर वोट बैंक की मजबूरी भी है अ उसी पार्टी 2.33% वाली है, ये दोनों को चाहिए एक वोट बैंक पर उनको निशाना साधना है, अब ये देखे उनको तो समझ मा आ चुका है, देखे जिस वोट बैंक के खातिर उन्होंने मुझफर नंगर दंगो का दोश हमारे जाट समुदाये पर लगाने का महापाप कि और उसके खिलाफ एक अजेंडा चलाने का करित्त किया, कि इनी लोगों ने अटैक किया था, हमला किया था, और पूरा इस्लामफोबिया का नेरेटिव चला है था, उसी समुदाये का वोट बैंक का वोट लेने के लिए, उनके लिए वो हमेशा दतपर रहते हैं, समाजवा आया, सत्रा आया, उननेस आया, बाइस आया, सेविंटी पसेंट से जादा हमारा स्ट्राइकरिज विदान सभा में भी है, लोकसभा चुना में भी है, ये इसलिए है क्योंकि वहां के किसान भी बहुत समझदार है, उनको पता है, दस साल में मिलके इनोंने लगबग एक ला चीनी की प्रोसेसिंग करवाई, और चीनी बनता रहा हो, और उस वहां पे शुगर के इनकी करशिंग होती रही, ये, सभी प्यारो, सभी प्यारो, एक करके सभी प्यारो, किसानों के लिए 36,000 करोड का हमने लोन वेवर दिया था, राजस्थान में जो बाहे चड़ा- आकर राहूल गांदी बोल के आया था, दस दिन में मैं करज माफी दूँगा, आज तक राजस्थान के किसानों को एक रुपया उनका करज माफ नहीं हुआ है, ये उनकी किसानों के प्रती कटी बतता है, जहां तक RLD का सवाल है, देखे RLD तो अपने विकल्ब खुले रख बन चुकी है, तो अगर उनका इस प्रकार से आज एक अस्तित्व पर एक क्राइस है, तो वो तो कॉंग्रिस पार्टी के साथ भी चले हुए है, वोट बैंक की मजबूरी है, इसलिए हुसना फ्रोजी पूरी है, आपको क्या दिक्कत होगी? देखे हमें, मैं तो आपसे बता रहा हूँ ना, कि देखे किसानों के हित में जो काम योगी अदितनाज जी की सरकार ने और नरेंद मोदी जी केंद के सरकार ने किया है, तो अब जो लोग किसानों के नाम पर राजनीती करते हैं, उनको तै करना है कि वो ऐसी सरकार के साथ ऐसे लोगों के साथ जाना चाते हैं जिन्होंने स्वामी नाथन कमिशन रिपोर्ट को 8 साल तक धूल चाटने के लिए रखा था, उन लोगों के पास जाना चाते हैं जो कहते थे कि MSP देने पर इंफलेशन बढ़ जाता, यह मनमोन सिंग का अधिकरित बयान है, या उन लोगो के साथ जाना चाते हैं जिन्होंने किसान सम्मान निधी दे कर करोडो करोडो किसान